हेलो एब्रिवान, आज बनाएंगे आलू मटर पुलाओ, पुलाओ बनानी के लिए मैंने एक कटोरी बासमती चावल लिये हैं, वजन में 400 ग्राम चावल हैं, चावलों को दो दिन बार साफ पानी से धूलेंगे, चावलों को इस तरह से मसल मसल के धूलेंगे, पुलाओ बना पानी को फैक देंगे, पानी को फैक देंगे, चावल 15 मिनट के रिए बिगो के रख देंगे डेड़ गलास पानी लिया है मैंने, पानी रूम टेंप्रेचर पे लेंगे, एक सो सित्तर ग्राम टमाटर, साब पानी से धू合 के बारे खांट लेंगे एक से डेल इंच अद्रक का टुकडा साफ पानी से दो के छील लेंगे बारी काट लेंगे या कद्दू कस कर लेंगे दो हरिमिच बारी काट लेंगे या बीच में से छील लेंगे 100 ग्राम प्याज प्याज को छील के लंबाई में काट लेंगे 200 ग्राम फ्रेश मटर के दाने, मटर के दानों को दो दिन बार साफ पानी से दो लेंगे 270 ग्राम कच्चे आलू, आलवों को साफ पानी से दो के छील के काट लेंगे अगर आप पुलाव बनाने से थोड़ देर पहले आलू काट के रख रहे हैं आलवो को पानी में डिप करके रखें पानी में डिप करने से आलू काली नहीं पड़ेंगे 10 मिनट हो गए हैं चाबलो को भीगे हुए कूकर को मीडियम फ्लेम पे गरम कर लेंगे इसमें डालेंगे एक बड़ा चमज सरसो का तेल तेल को हलका धुआ निकलने तक गरम कर लेंगे तेल में से हलका धुआ निकलने लगा है गैस फ्लेम बंद कर देंगे और तेल को हलका ठंडा होने देंगे तेल हलका ठंडा हो गया है इसमें डालेंगे दो तिन तेज पत्ते डेट से दो इंच दालचीनी का टुकडा चार लॉंग दस पंद्रा दाने काली मिर्च के दो बड़ी लाइची बड़ी लाइची को मैंने चाकू से इस तरह से बीच में से काट लिया है एक चम्मच जीरा डालेंगे जीरे को चटकने देंगे हरी मिर्ची, अद्रक और प्याज डालेंगे अद्रक को मैंने कद्दू कस किया है प्याज को पून देंगे बीच बीच में चलाते रहेंगे गैस फ्लेम आप जरूरत अनुरसा रख सकते हैं प्याज भून गया है प्याज का कलर चेंज हो गया है इसमें डालेंगे कटे हुई टमाटर, आलू डालेंगे, मटर के दाने, चला देंगे, आधी छोटी चम्मच, हल्दी, धन्या, दो छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच, इसी हुई डाल मेश, देगी मिर्चली है मैंने, ये तीखी कम होती है नमक डालेंगे, स्वादानुसार मैंने दो छोटी चम्मच और थोड़ा सा नमक और लिया है एक छोटी चम्मच, किचन किट मसाला ये वाला मसाला डालना ओप्शनल है, आप इसके बिना भी पुलाओ बना सकते है चोथा ही छोटी चम्मच से कम करम मसाला थोड़ा सा पानी डालेंगे, चला देंगे सभी मसालो को अच्छी से मिक्स कर देंगे आलू मटर मसाले के साथ भून जाएंगे मसाले को तब तक भूनेंगे, जब तक मसाला साइटों से तेल ना छोड़ दे और बीच बीच में चलाते रहेंगे मसाला भुन गया है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है, इसमें डालेंगे भीगे हुए चावल, चावलों को भीगोने के लिए मैंने जो पानी लिया था, वो पानी निकाल दिया है, जिस कटोरी से चावल नापे थे, उसी कटोरी से पानी लिएंगे, एक कटोरी चावल के लिए दो कटोरी पानी लिएंगे, हलके हाँ से चलाएंगे, भीगे हुए चावल बहुत जल्दी तूट जाते हैं, इसलिए हलके हाँ से चलाएं, कूकर का ढखकन बंद करेंगे और कुकर का प्रेशर अपने आप रिलीज होने देंगे उसके बाद कुकर खोलेंगे कुकर का प्रेशर रिलीज होने के 15 मिनट बाद कुकर खोल रही हूं मैं चावलों को एक साइट से पलटेंगे इस तरह से किनारे से पलट देंगे चावल अच्छे से पक गए हैं अलू मटर पुलाओ बन गया है अगर आपको अलू मटर पुलाओ की ये रेसिपी पसंद आई है वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पुलाओ को मैंने खीरे के रायते के साथ सर्प किया है खीरे की रायते की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी